बहुत बड़ा क्रिकेट प्रेमी होने के कारण और अब एक तरह से इस खेल के साथ जुड़ जाने के कारण मैं इस बात की बहुत सारा ना करता हूँ कि विराट कोहली लगातार उंचे उठते जा रहे हैं मैं मैदान पर उनकी उर्जा देखता हूँ और मैदान की बाहर भी उनकी उर्जा देखता हूँ मैं देख रहा हूँ कि वे इस खेल की रिवाजों को बदल रहे हैं और उन्हें फिर से बना रहे हैं T20 फॉर्माट में 140-160 ठीक ठाक स्कोर होता था उन्होंने उसे एक नया रूप दे दिया है अब 190 भी ठीक ठाक से कम है 250-240 उनके अंदर कुछ है जो उन्हें दूसरों से अधिक प्रेरित करता है बहुत से लोग हैं जो प्रतिभाशाली हैं बहुत से लोग हैं जिनमें ये काबिलियत है मगर बहुत कम है जो इस काबिलियत को साकार कर पाते हैं वो क्या है? जो किसी को एहसास कराता है कि वो थोड़ा और कर सकता है थोड़ा और प्रेरित कर सकता है थोड़ा और रच सकता है नए स्थापित कर सकता है क्या ये अंदर ही होता है या बाहर होता है, वो क्या है? मैं भी बहुत दिल्चस्पी से विराट कोली को देखता रहा हूँ क्यूंकि मैंने पिछले 40-45 सालों में सभी महान बल्ले बाजूं को देखा है बहुत कम लोगों ने गेंद को इस तरह मारा है, जैसे वो मार रहे हैं शायद एक मात्र दूसरे व्यक्ति जो मुझे याद आ रहे हैं, वो हैं विवियन रिचर्ड्स जो गेंद को इस तरह मारते थे लेकिन मुझे लगता है कि वो एक मात्र खिलाडी थे जो गेंद को ऐसे मारते थे जैसे आज ये लड़का मार रहा है, जो बहुत दुरलब है अधिकांश लोग जिन्होंने सिर्फ टेलिविजन पर क्रिकेट देखा है, शायद ये नहीं समझते कि ये दुनिया के सबसे खतरनाक खेलों में से एक है 130-140 किलोमीटर प्रती घंटा की रफ्तार से एक हार्ड बॉल आपकी और आती है और ये एक मात्र खेल है, जहां गेंद जमीन पर टपा खाती है और वो इधर उधर स्विंग करती है और आपको अपना निर्णय लेने के लिए बस एक पल का छोटा हिस्सा देती है कि उस गेंद को कैसे खेलना है ये ये बहुत खतरनाक खेल है आपको पता होगा कि गेंद बाजी की मशीने होती है वो कोलकता में भी होंगी, हाँ? गेंदबाजी की मशीने होती हैं नौजवानों मैं आपको बता रहा हूँ 140 किलोमीटर मत आजमाईए 80 या 90 किलोमीटर पर बस गेंदबाजी की मशीन को 90 किलोमीटर पर सेट कर दीजे और वहां खड़े उकर देखिए कि गेंद कैसे आपकी और आती जबरदस तेज ठीक है तो हर गेंद अलग तरीके से आपकी और आती है तो उसे संभालने की जरूरत होती है हमें समझना होगा कि वहां मौझूद हर कोई बहुत अच्छा खिलाडी है वो अनाडी दिख सकते हैं वो शून्य पर आउट हो सकते हैं मगर वो जो कर रहे हैं उसमें बहुत अच्छे हैं मगर कोई इस तरह अलग से चमकता है इससे मुझे याद आ रहा है एक मोटर साइकल चालक था जिसका नाम केनी रॉबर्ट्स था जिसने लगातार पांच बार वर्ल चैंपिंशिप जीती थी लोगों को विश्वास नहीं होता था क्यूंकि चैंपिंशिप आने के लिए आपको देश भर में 16 रेस जीतनी पड़ती है सारी मशीने टॉप कंपनियों द्वारा तयार की जाती है और सबसे उंची प्रतिभा के लोग होते हैं मगर लगातार पांच जीतने को अभूत पूर्व और असंभव माना गया तो उससे पूछा गया आप ऐसा कैसे करते हैं वो बोला मैं नियंतरण के साथ नियंतरण से बाहर जाता हूँ मैं ऐसे बहुत अच्छी तरह समझता हूँ मैं अपने जीवन के हर कदम पर इसी तरह जीता हूँ हमेशा नियंतरण से बाहर मगर नियंतरण के साथ हर किसी को इसी की खोज होती है वो अपने जीवन में थोड़ा सा पागलपन चाहते है मगर वो पागल नहीं होना चाहते मगर सुरक्षा की अपनी चाहत के कारण वो उस थोड़े से पागलपन से खुद को दूर कर लेते हैं फिर वो हैरान होते हैं मेरे जीवन को क्या हुआ ये उबाओ और बेकार हो गया है वो बाहर निकलने की कोशिश करते हैं फिर वो किसी चीज से चोट खा जाते हैं वो फिर से अपने आसपास दिवाने बना लेते हैं ये प्रक्रिया चलती रहती हैं तो अगर इस तरह के प्रदर्शन की बात करें तो एक चीज है जोश दूसरी चीज है जो आप कर रहे हैं उससे प्यार जो आप कर रहे हैं उससे वाकई प्यार करना आप में वही करने की चाहत होना मेरे खयाल से हाल ही में विराट कोली ने टेलेविजिन पर कहा मेरी एक ही समस्या है गुस्सा मैं एक भिक्षू की तरह होना चाहता हूँ कुछ ऐसा उन्होंने कहा था उन्होंने अपने शब्दों में शांत रहनी की इच्छा जदाए उनके पास ऐसी प्रतिभा है वो असाधारन बन जाएंगे वो धर्ती पर सिर्फ एक और खिलाडी नहीं क्रेकेट की एक नई कहानी बन जाएंगे उनमें जरूरी गुण मौझूद है जब वो 17 साल के थे तब मैंने ये कहा था मैंने सिंगापूर में अंडर 18 टीम या किसी टीम के लिए उन्हें खेलते देखा था वो कप्तान थे मैंने इस लड़के को खेलते देखा और मैंने तब ही कहा ये लड़का बहुत दूर जाएगा और फिर लगभग 5-6 सालों तक वो मेरे दिमाग से निकल गए फिर अचानक एक दिन भारतिय टीम में टेस्ट मैच में दिखे और अब वो इस तरह आगे बढ़ रहे हैं अगर वो एक ठंडी आग बनना सीख लें ना कि ऐसी आग जो उन्हें चला दे तो वो ऐसी चीजें करेंगे जो शायर लंबे समय से नहीं हुई हैं